bpsc current update programme में आपका स्वागत है। आइए आज देखते हैं कौन-कौन से सवाल बनते हैं इस पूरे सप्ताह में, एक एक करके आगे बढ़ते हैं। चलिए, हाल ही में डॉक्टर अभिषेक राज को national choice award 2021 मिला है। वे बिहार के किस जिले से संबंधित हैं? डॉक्टर अभिषेक राज के बारे में बात हो रही है। ऑप्शंस हैं नवादा, जमुई, भागलपुर, कैमूर या फिर उपर्युक्त में से कोई नहीं, ऑब्लिक उपर्युक्त में से एक से अधिक। जैसा कि मैं हर बार बोलता हूं, इसे मैं आगे से ऑप्शन ई ही बोलूंगा। ठीक है, इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, नवादा के हैं डॉक्टर अभिषेक राज। और डॉक्टर अभिषेक राज, ये जो अवार्ड दिया गया है national choice award 2021, the Tribune समूह है, द ट्रिब्यून ग्रुप और रेडियो सिटी के द्वारा एक ज्वाइंट वेंचर है, उसके तहत national choice award 2021 दिया गया है। और किस किताब के लिए दिया गया है? Understanding understanding the game of life. ठीक है, understanding the game of life book के लिए इन्हें यह अवार्ड दिया गया है डॉक्टर अभिषेक राज को। 100 उभरते लेखकों और शिक्षाविदों को यह अवार्ड दिया गया है। ठीक है, इसके पहले डॉक्टर अभिषेक राज को नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पर साहित्य और समाज सेवा के लिए, साहित्य की के लिए और समाज सेवा के लिए कई सारे अवार्ड मिल चुके हैं। तो इसका सही ऑप्शन क्या है? ये नवादा से ताल्लुक रखते हैं। चलिए अगला, बिहार का पहला floating solar power plant कहां पर बना है? ऑप्शंस हैं मधुबनी, सुपौल, दरभंगा, मधेपुरा या फिर ऑप्शन ई। इसका सही जवाब है दरभंगा। दरभंगा में एक जगह है कादिराबाद, मोहल्ला है बेसिकली कादिराबाद। कादिराबाद में एक तालाब में ये floating solar plant, solar power plant बनाया गया है। अब मान लीजिए ये तालाब है, ठीक है, इसकी गहराई है, इधर पानी है, ठीक है, और यहाँ पर बना दिया गया सोलर पावर प्लांट, इस तरीके से लगा दिया गया। तो अब समझिए सरकार की क्या योजना है। यहाँ मछली पालन हो, मत्स्य पालन, ठीक, और ये सोलर पावर प्लांट सौर ऊर्जा के जरिए हम यहाँ पर एक बिजली बनाने का सिस्टम लगाएं और बिजली बना ले। कितना लक्ष्य है? 1.6 मेगावाट। तो ये प्रयोग के तौर पर अभी किया गया है। अगर ये प्रयोग सफल रहा कि एक तालाब जिसके ऊपर सोलर पावर प्लांट लगाया गया और इसी में मछली पालन भी किया जाए, 1.6 मेगावाट बिजली उत्पादन हो जाए, तो फिर अगर ये प्रयोग सफल रहा तो फिर बाकी जो तालाब होंगे उसमें भी ये प्रयोग किया जाएगा और ये काफ़ी लाभदायक साबित हो सकता है। तो ऑप्शन क्या है? दरभंगा। ठीक है, चलिए, niti aayog की डेल्टा रैंकिंग में आकांक्षी जिलों में बिहार के किस जिले ने प्रथम स्थान हासिल किया है? डेल्टा रैंकिंग आपको पता है, जैसा कि क्वेश्चन में ही है, niti aayog द्वारा जारी होता है। आकांक्षी जिले एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स की समय समय पर आपको लिस्ट आती रहती है। ठीक है, अभी जो पहला स्थान हासिल किया है वो है खगड़िया ने। ठीक है, 115 एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स थे, मतलब 115 आकांक्षी जिले थे पूरे भारत में, जिसमें से एक नंबर पर खगड़िया, ठीक, दो नंबर पर जमुई, तीन पर धौलपुर राजस्थान और चार नंबर पर पूर्णिया। ठीक है, तो बिहार से कितने हो गए टॉप फोर में? तीन। खगड़िया एक नंबर पर, जमुई दो नंबर पर, धौलपुर राजस्थान तीन नंबर पर, जो कि बिहार से नहीं है राजस्थान से है, और पूर्णिया चार नंबर पर। ठीक है, इसको भी आपको ध्यान पर रखना है। अब आपको समझना है कि डेल्टा रैंकिंग कब से शुरू हुआ, ये 2018 से शुरू हुआ था और इसमें कुछ पैरामीटर्स हैं। बेसिकली क्या किया जाता है कि ज़िलों के डेवलपमेंट एरियाज में इंक्रीमेंट को देखा जाता है कि कितनी तेज़ी से विकास हो रहा है, ठीक है, और उसको प्रोत्साहित करने के लिए ये पूरी व्यवस्था बनाई गई है। तो इसमें छह पैरामीटर्स हैं, उन छह पैरामीटर्स को भी समझिए। पहला है स्वास्थ्य व पोषण, स्वास्थ्य एवं पोषण, ठीक। दूसरा है शिक्षा, तीसरा है कृषि एवं जल संसाधन, ठीक। चौथा है कौशल विकास, फिर है वित्तीय समावेशन, वित्तीय समावेशन, और छठा है आधारभूत संरचना, आधारभूत संरचना। तो ये पैरामीटर्स भी आपको याद रखने चाहिए। khagaria को स्वास्थ्य एवं पोषण में एक नंबर हासिल हुआ है, शिक्षा में नवा स्थान हासिल हुआ है, ठीक है, नवा स्थान हासिल हुआ है। और इन सब में जो बाकी चार पैरामीटर्स हैं इनमें प्रगति हुई है, ठीक। एक बार फिर से इसको रिवाइज कर लीजिए, ये इंपॉर्टेंट है। जो जिन पैरामीटर्स की बात की जाती है, niti aayog जिन पैरामीटर्स को ध्यान पर रखकर ये डेल्टा रैंकिंग जारी करता है, उसमें स्वास्थ्य एवं पोषण, शिक्षा, कृषि एवं जल संसाधन, वित्तीय समावेशन, कौशल विकास और आधारभूत संरचना, ये सारे पैरामीटर्स हैं जिनके आधार पर दिया जाता है, आकांक्षी जिलों की डेल्टा रैंकिंग जारी की जाती है। और इस बार khagaria ने बाजी मारी है। रैंकिंग मैंने बता दिया, khagaria एक नंबर पे, दो नंबर पे जमुई, तीन नंबर पे राजस्थान का धौलपुर और चार नंबर पे पूर्णिया, ठीक है। तो सही ऑप्शन है ऑप्शन ए। चलिए, बिहार में किस बीमारी से संक्रमितों के साथ सामाजिक भेदभाव करने वाले को दंडित किया जाएगा? कैंसर, एड्स, मधुमेह, फाइलेरिया या फिर ऑप्शन ई। केंद्र के स्तर पर एक कानून आपने सुना होगा, HIV AIDS prevention and control act 2017, ठीक है, प्रिवेंशन एंड कंट्रोल एक्ट 2017, ये केंद्र के स्तर पर है और बिहार में मार्च 2021 से इसे लागू किया गया, मार्च 2021 से। तो इसी एक्ट के तहत अब एड्स के जो संक्रमित होंगे, एड्स के जो मरीज होंगे, उनके साथ जाहिर तौर पर आपको पता है एड्स के मरीजों को कई बार सामाजिक भेदभाव का शिकार होना पड़ता है। तो अगर एड्स के मरीज सामाजिक भेदभाव की शिकायत करेंगे तो शिकायत निवारण पदाधिकारी, शिकायत निवारण पदाधिकारी एवं लोकपाल द्वारा इन मामलों का निपटान किया जाएगा, इन मामलों को सुना जाएगा। तो किस बीमारी के संक्रमितों के साथ भेदभाव करने वालों को दंडित किया जाएगा? एड्स। ये अभी हाल की खबर है। और किस एक्ट के तहत? HIV AIDS prevention and control act 2017, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के लेवल पर है और मार्च 2021 से बिहार में लागू है। ठीक है, नेक्स्ट, बिहार के अंतरराष्ट्रीय पैरा तैराक शम्स आलम को national best sports person award 2021 दिया गया। ये किस जिले से संबंधित हैं? दरभंगा, सारण, मधुबनी, किशनगंज या फिर ऑप्शन ई। और इसका सही जवाब है मधुबनी के हैं शम्स आलम। ठीक है, अब इस अवार्ड के बारे में जानिए। ये अवार्ड 26 अक्टूबर को अनाउंस हुआ था। अवार्ड दिया है राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद जी ने। ठीक है, अब राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद जी ने दिया है, इसमें नेशनल लगा हुआ है, तो इसका मतलब नेशनल लेवल पर दिया गया कि ये नेशनल लेवल पर इस अवार्ड को दिया जाता है। और कौन देता है? भारत सरकार में सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय, सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय द्वारा ये अवार्ड दिया गया है, तो इसको ध्यान पे रखना है आपको। शम्स आलम को पहले भी बिहार खेल सम्मान दिया जा चुका है, बिहार खेल सम्मान दिया जा चुका है। ठीक है, इसके साथ इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड में भी इनका नाम दर्ज है। ठीक है, तो क्या क्या इंफॉर्मेशन हो गया? एक तो मधुबनी से हैं Shams Alam, national best sports person award 2021 दिया गया। किस विभाग द्वारा, किस मंत्रालय द्वारा दिया जाता है? भारत सरकार के सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा यह अवार्ड है। 26 अक्टूबर को अनाउंस हो गया था। ठीक है, और राष्ट्रपति के द्वारा दिया गया। बिहार खेल सम्मान इनको पहले मिल चुका है और इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड में इनका नाम पहले से दर्ज है, तो मधुबनी के हैं, ये सही जवाब है। चलिए, गुवाहाटी में आयोजित बैडमिंटन प्रतियोगिता में ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय दरभंगा की badminton team ने कौन सा स्थान प्राप्त किया है? ऑप्शंस हैं पहला, दूसरा, तीसरा या फिर चौथा। ठीक है, इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, चौथा। ठीक है, रॉयल ग्लोबल यूनिवर्सिटी, ठीक है, गुवाहाटी में ये आया था, ये आयोजन हुआ था इस खेल प्रतियोगिता का। क्या नाम था? East zone, east zone badminton प्रतियोगिता, ठीक है। ईस्ट जोन बैडमिंटन प्रतियोगिता रॉयल ग्लोबल यूनिवर्सिटी गुवाहाटी के, इसमें दरभंगा की बैडमिंटन टीम टीम ने चौथा स्थान हासिल किया। लेकिन खास बात यह है कि इस चौथा स्थान हासिल करने के बाद अब ये टीम भारत सरकार के khelo india कार्यक्रम में स्थान इसको मिल गया है। khelo india प्रोग्राम में स्थान मिल गया है। और इस प्रोग्राम में जो खिलाड़ी सेलेक्ट होते हैं, जिनको कमेटी तय करती है कि इन्हें हम प्रोत्साहन देंगे, इन्हें मदद करेंगे, उन्हें आठ साल तक हर साल पाँच लाख रुपए दिए जाते हैं। ठीक है, तो ये एक इंपॉर्टेंट बात है। ऑप्शन डी सही आंसर है इसका। चलिए, बिहार के किस व्यक्ति को मैथिली भाषा में Sahitya Akademi Yuva Puraskar 2021 प्राप्त हुआ है? अमित मिश्रा, अरुण देव, दया प्रकाश सिन्हा, सुमित कुमार या फिर ऑप्शन ई। पहले तो समझिए कि हाल ही में साहित्य अकादमी का पुरस्कार जब अनाउंस हुआ उसमें तीन कैटेगरीज आपको ध्यान पे रखनी है। पहला, साहित्य अकादमी पुरस्कार, ठीक है, साहित्य अकादमी पुरस्कार। दूसरा, Sahitya Akademi Yuva Puraskar, और तीसरा साहित्य अकादमी बाल साहित्य पुरस्कार। तो अब आपको कंफ्यूज नहीं होना है इसलिए क्योंकि यहां जो बात हो रही है साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार की बात हो रही है और ये सेकंड कैटेगरी है साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार। इसमें अमित मिश्रा को मिथिला के लिए अवार्ड मिला है। ठीक है, अमित मिश्रा कहाँ के हैं? समस्तीपुर के हैं। और इनको जिस किताब के लिए अवार्ड मिला है उस किताब का नाम है अंशु बिन पसरी जैब, ठीक है, अंशु बिन पसरी जैब, ठीक है। अब बाल साहित्य जो पुरस्कार है इसमें मिथिला से डॉक्टर अनमोल झा को अवार्ड मिला है, डॉक्टर अनमोल झा मिथिला के लिए। तो यहां आपको सिर्फ ये ध्यान रखना है कि तीन कैटेगरीज हैं अलग अलग, और हम यहाँ जो क्वेश्चन की बात कर रहे हैं वो सेकंड कैटेगरी है, Sahitya Akademi Yuva Puraskar. Sahitya Akademi पुरस्कार में ऐसे जान लीजिए कि हिंदी के लिए Sahitya Akademi पुरस्कार इस बार दिया गया था दया प्रकाश जी को, सिन्हा जी को, ठीक। और अंग्रेजी के लिए नमिता गोखले जी को। ये एक इंपॉर्टेंट बात है। और बाल साहित्य पुरस्कार में डॉक्टर अनमोल झा मिथिला के लिए दिया गया है, ठीक है। तो इसका सही ऑप्शन क्या हो गया? Option A. Next, mission Bharati research information centre की तरफ से bihar guru diary का लोकार्पण कहाँ किया गया है? ऑप्शंस हैं ए मुजफ्फरपुर, पटना, बक्सर, वैशाली या फिर ऑप्शन ई। सही जवाब है इसका मुजफ्फरपुर में लोकार्पण किया गया है। इसमें दो संस्थान हैं, mission Bharati research information centre और बिहार गुरु, इन दोनों ने मिलकर bihar guru diary का लोकार्पण किया है। और इसमें प्रशासनिक अधिकारियों से लेकर प्रशासनिक पदाधिकारियों से लेकर शिक्षा और चिकित्सा जगत के जो लोग हैं उनकी सारी जानकारी इसमें दी गई है, ठीक है। तो इतना ही ध्यान पे रखना है, मुजफ्फरपुर में इसका लोकार्पण किया गया है, ऑप्शन ए करेक्ट। अगला, हाल ही में कौन Bihar Jharkhand association of North America BJANA के अध्यक्ष निर्वाचित हुए हैं? संजीव सिंह, अनिल अग्रवाल, सुशांत कुमार, सुशांत कृष्ण या फिर अनुराग कुमार। और ऑप्शन ई है, तो इसका सही जवाब है ऑप्शन डी अनुराग कुमार, ठीक है। अनुराग कुमार किस संस्था की बात हो रही है? BJANA, Bihar and Jharkhand association of North America. North America, एक बात क्लियर है ना कि नॉर्थ अमेरिका की बात हो रही है, यह संस्थान कहाँ पे है? नॉर्थ अमेरिका में, नॉर्थ अमेरिका के न्यू जर्सी में, मतलब अमेरिका के न्यू जर्सी में यह संस्थान है। गैर लाभकारी संस्था है, गैर लाभकारी स्वयंसेवी संस्था है, गैर लाभकारी स्वयंसेवी संस्था है, ठीक है, तो इसके अध्यक्ष बने हैं और किन लोगों के हितों की बात करता है? बिहार झारखंड के लोगों की, अमेरिका में बिहार झारखंड के लोगों के हितों की बात करता है। तो अनुराग कुमार इसका सही आंसर है। चलिए, बिहार में शराबबंदी किस कानून के तहत की गई थी? बिहार मद्य निषेध और उत्पादन अधिनियम 2016, घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005, बिहार आबकारी संशोधन अधिनियम 2016, बिहार अपराध नियंत्रण अधिनियम 1981 और ऑप्शन ई। एक्चुअली क्या हुआ कि सुप्रीम कोर्ट में बिहार सरकार ने हाई कोर्ट के फैसलों के खिलाफ अपील की थी, जिसमें आ, बहुत सारे ऐसे मामले जो शराबबंदी कानून के उल्लंघन से जुड़े हुए हैं उसमें जमानत दी गई थी। तो ये अपील लेकर सुप्रीम कोर्ट पहुंची थी बिहार सरकार और सुप्रीम कोर्ट ने इसे रिजेक्ट किया। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हाई कोर्ट पूरी तरह से इन केसेस से लॉक है, मतलब पटा पड़ा है। ठीक है, और सरकार से कहा कि आपको अंदाज़ा नहीं है कि इस कानून शराबबंदी की वजह से कितना ज़्यादा लोड है इस समय हाई कोर्ट के जजेस पर। ठीक है, तो इसलिए ये क्वेश्चन बना है। इसका सीधा सीधा आंसर है बिहार मद्य निषेध और उत्पादन अधिनियम, उत्पाद अधिनियम 2016। ये आपको ध्यान पे रखना है कि बिहार में शराबबंदी जिस कानून के तहत इम्प्लीमेंट होता है उस कानून का नाम ये है। तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है। ठीक, तो आज के सेशन में फ़िलहाल इतना ही रखते हैं। अगले बार फिर से आपसे मुलाकात होगी। उम्मीद है इस प्रोग्राम से आपको फ़ायदा हो रहा होगा। अगले एपिसोड में फिर नए सवालों के साथ मिलते हैं। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिए। कोविड का टाइम है, कोविड प्रोटोकॉल का पालन कीजिए, घर में रहिए कुछ दिन, पढ़िए लिखिए, सुरक्षित रहिए, ये अनुरोध है आपसे। फिलहाल के लिए इजाज़त, नमस्कार।